काशी में महादेव और उन्हीं के रुद्र स्वरूप काशी के कोतवाल काल भैरव का विशेष महत्व है। यह शहर सदा से उनकी कृपा दृष्टि में है, ऐसी मान्यता है और यही वजह है कि जो जानते हैं काशी की परंपराओं के बारे में, वे पहले काल भैरव मंदिर जाते हैं, बाद में काशी जाते हैं। लेकिन जिस विशेष बात का जिक्र करने जा रहा हूँ वो अपने आप में बेहद अनूठा है। ये बात जुड़ी है काशी के सर्वमान कोतवाल बाबा काल भैरव से। वाराणसी में विश्वेश्वरगंज स्थित एक कोतवाली थाना है। अब कोतवाली के कोतवाल काल भैरव को गद्दी से हटा के भला कौन कोतवाल बनने का दुस्साहस करेगा। संभवतः यह दुनिया का एकमात्र पुलिस स्टेशन होगा जहां थानेदार की कुर्सी पर काशी के कोतवाल बाबा काल भैरव विराजते हैं। अफसर बगल में कुर्सी लगाकर अलग बैठते हैं। आपको जानकर शायद हैरानी होगी कि सालों से इस पुलिस स्टेशन का निरीक्षण करने कोई भी वरिष्ठ अधिकारी नहीं आया। यह परंपरा कब से है यह तो पता नहीं, लेकिन कोतवाली थाने के असली मालिक आज भी काल भैरव ही हैं। कोतवाली पुलिस स्टेशन की SHO की कुर्सी पर काल भैरव की तस्वीर विराजमान रहती है और उसके बगल में कुर्सी रखकर बैठते हैं थाना प्रभारी, रूटीन काम करते रहते हैं। बनारस में कोई अधिकारी ज्वाइन करने से पहले काशी विश्वनाथ और बाबा काल भैरव का दर्शन करता है, उसके बाद ही पदभार संभालता है। यहाँ तक कि जब मोदी जी काशी के सांसद होने की इच्छा से शहर में आए तो सबसे पहले काल भैरव से ही आशीर्वाद लेने गए थे। खैर, जिस थाने के मालिक खुद काशी के कोतवाल हों, वहाँ का निरीक्षण कोई अधिकारी भला कर भी कैसे सकता है। इसलिए कोतवाली थाने का कभी निरीक्षण नहीं होता। अधिकारी वहाँ पर जाते भी हैं तो निरीक्षण नहीं कर पाते। बताते हैं, वर्षों पूर्व एक अधिकारी ने कोतवाली थाने का निरीक्षण करने का दुस्साहस किया था। शाम तक उसका तबादला हो गया था। इसके बाद से अधिकारी भी कोतवाली थाने से दूरी बनाकर ही रखते हैं। जिनको न पता हो उनके लिए बता दूं कि कोतवाली थाने के पास ही बाबा काल भैरव का मंदिर है। काशी की इस धार्मिक मान्यता का पुलिस महकमा पूरा ध्यान रखती है। आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी कृपया कमेंट करके मुझे बताइएगा। साथ ही आप लोग इस वीडियो में मेरे साथ बने रहे, इसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और जय हिंद दोस्तों।